कई बार प्रेगनेंसी ना रुकने की बहुत बड़ी वजह होती है कि महिलाओं के पीरियड सही समय पे नहीं आते हैं। बहुत सारी महिलाओं को 28 दिन तो छोड़िए, बिल्कुल दो दो महीने, तीन महीने, चार महीने पे पीरियड आते हैं। बहुत सारी ऐसी भी महिलाएँ होती हैं जिनको आठ दस महीने भी लग जाते हैं। बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जिनको साल भर से ऊपर हो गया है और पीरियड्स नहीं आए हैं। और अगर पीरियड्स गलती से आ भी जाते हैं तो इतना ज़्यादा पेन होता है जिसकी कोई हद नहीं। बहुत ज़्यादा शरीर में तकलीफ़ होती है, पीरियड का ब्लड भी इतना ज़्यादा ब्लैक निकलता है, डार्क रेड निकलता है और इतनी ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और बहुत सारी ऐसी भी महिलाएँ होती हैं जिनकी बिना दवाइयों के पीरियड आ ही नहीं सकता, यानी कि जब वो दवाइयाँ खाती हैं उसके बाद ही उनके पीरियड्स आते हैं। तो ऐसे केस में गर्भधारण करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जब अगर आपका पीरियड साइकिल ही नियमित नहीं है तो आपको गर्भधारण होने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उससे ना आपके ओव्यूलेशन ट्रैक होते हैं, ना ही आपकी जो सिस्टम है यानी कि जो हार्मोनल आपका बैलेंस है वो सब कुछ बिगड़ा होता है, जिससे कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में भी दिक्कतें आती हैं। तो आज की वीडियो इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक दैनिक दिनचर्या के बारे में बताऊंगी कि किस तरह से आपको अपनी दिनचर्या को रखना है और क्या-क्या चीज़ें आपको लेनी है जिससे कि आपके पीरियड बिल्कुल नॉर्मल हो जाए। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है कि हम तो बिल्कुल नॉर्मल डाइट ले रहे हैं, लेकिन नॉर्मल डाइट में ही वो इतनी सारी चीज़ों को इंक्लूड कर रहे हैं। जैसे कि अगर आपके घर में टोमेटो केचप ही मार्केट का पड़ा हुआ है, उसमें भी भर भर के कुछ एडिड प्रिजर्वेटिव होते हैं जो कि आपके हार्मोन को सरासर बिगाड़ने का काम करती हैं। तो आपको इन सारे चीज़ों का बिल्कुल रोकथाम करना चाहिए। जितने भी प्रोसेस्ड और पैकेजिंग वाले जो फूड होते हैं, जो कि पैकेजिंग में आते हैं, काफ़ी दिनों से वो बना हुआ होता है ऑलरेडी और जिसको कंज्यूम करने की एक टाइम लिमिट होती है। लेकिन आप खुद से सोचिए कि कोई भी भोजन अगर हम घर में पकाते हैं, चाहे वो सिंपल सी रोटी ही क्यों ना हो, तो उसको तीन घंटे चार घंटे के अंदर अंदर ही कंज्यूम करना चाहिए। लेकिन इमेजिन करिए कि वो सारी चीज़ें न जाने कितने समय पहले पकी हुई है और उनकी पैकेजिंग पैकेजिंग की हुई है और पैकेजिंग जो हुई है उसमें बहुत ज़्यादा भर भर की मात्रा में प्रिजर्वेटिव को मिलाया गया है, यानी कि आपके हार्मोन को बैलेंस को ख़राब करने का ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो टेट्रा पैक में आती हैं, काफ़ी ज़्यादा पैक्ड जो चीज़ें होती हैं, उन सब का इस्तेमाल आपको बंद कर देना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि बहुत सारे महिलाओं को पीरियड्स आने की प्रॉब्लम इसलिए भी होती है, उनके शरीर में प्रॉपर मात्रा में ब्लड ही नहीं होता है। अगर आपकी हीमोग्लोबिन का कंटेंट 12 से नीचे है तो आप समझ लीजिए कि आप कहीं ना कहीं एनीमिक हैं। तो महिलाओं की एक सबसे परफेक्ट हीमोग्लोबिन की जो लेवल होती है वो होती है 12 से 15, जो कि एक एडल्ट वुमेन को होना चाहिए। लेकिन अगर अगर आपका 8 है, 9 है, 10 है तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है और अपने डाइट में जो आयरन रिच कंटेंट जो भी फूड है उन सब का सेवन करना शुरू कर दें। जितना अच्छी मात्रा में आपका आयरन का कंटेंट होगा उतना आपकी प्रेगनेंसी रुकने के लिए भी ज़रूरी होता है। और उन महिलाओं को प्रेगनेंसी रुकने में इसलिए प्रॉब्लम आती है क्योंकि आयरन ही नहीं बनता है, यानी कि आपके पूरे एंडोमेट्रियो एंडोमेट्रियम की जो थिकनिंग होती है वो सब भी डिसाइड होती है कि आपका आयरन का कंटेंट कितना है।
फोलिक एसिड की मात्रा भी इसलिए चलाई जाती है, अगर आप डॉक्टरी सलाह लीजिएगा तो आपको तीन महीने पहले, आपकी प्रेगनेंसी प्लानिंग के पहले फोलिक एसिड की दवाइयाँ खाने के लिए प्रिस्क्राइब की जाती हैं। लेकिन होता क्या है कि हम इन बातों को इग्नोर कर देते हैं, हम ये सोचते हैं कि इससे क्या होगा, लेकिन आप यकीन नहीं मानिएगा कि बहुत सारे ऐसे बर्थ डिफेक्ट होते हैं जो कि बच्चे को पास ऑन होते हैं, वो इन सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से होती हैं। तो अगर आप फोलिक एसिड की दवाइयाँ और कुछ मल्टीविटामिन्स को भी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करते हैं एज अ सप्लीमेंट, तो वो आपके लिए बहुत से ज़्यादा बेहतर कारगर साबित होती हैं और इससे आपके गर्भधारण होने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी मिलती है। अब जैसे कि प्रोटीन की मात्रा को भी अपने डाइट में शामिल ज़रूर करिए। प्रोटीन एक बिल्डिंग ब्लॉक होती है, प्रोटीन से ही आपके जो टिश्यूज़ होते हैं, सेल्स होते हैं, वो रिपेयर होते हैं। अगर कहीं ना कहीं रिप्रोडक्टिव अंगों में कुछ अगर सेल्स की खराबी चल रही है या कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस है या कोई भी ऐसी चीज़ें जो कि आपके फंक्शनिंग को इम्प्रॉपर बना रही है, तो उसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा सहायक होती है, जिससे कि आप अपने पूरी फंक्शनिंग को सुनिश्चित कर सकते हैं। और जितना अगर आपकी बॉडी अच्छी ढंग से काम करेगी, हार्मोन सही होंगे, उतना आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस बनते हैं। तो हीमोग्लोबिन की मात्रा को अच्छा बनाने के साथ ही साथ आपको प्रोटीन का भी इंटेक अच्छा रखना है। अब रही बात कि आप किस तरह से अपने पीरियड्स को रेगुलर कर सकते हैं, तो कोशिश ये करिए कि अगर आपकी तासीर बिल्कुल नॉर्मल है, बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है, आप नॉर्मल काइंड ऑफ वुमेन हैं, तो आप कोशिश ये करिए कि जब भी अगर आपका पीरियड का डेट आने वाला होता है, उस टाइम से आपको अदरक का पानी पीना शुरू कर देना है। अदरक का पानी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। अगर रुका हुआ भी ब्लड है, आपके यूट्रस में अगर जमा हुई ब्लड है और कुछ कमी के वजह से, अगर खून में कमी के वजह से अगर ब्लीडिंग अच्छी तरह से नहीं होती है, पेड़ों में भी काफ़ी तेज़ दर्द होता है, तो उन दर्दों को आराम देने का भी काम करती है आपकी अदरक की चाय। तो अदरक की चाय आपको ज़रूर पीनी चाहिए। आपको सिंपल क्या करना है कि एक गिलास पानी में एक इंच अदरक का टुकड़े को अच्छी तरह से ग्रेट करके अच्छी तरह से उबाल लीजिए। आप चाहे तो इसमें अजवाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो सिंपल आप अदरक का पानी भी पी सकते हैं। और अलग-अलग चीज़ों को कर सकते हैं, अदरक का पानी अलग कर सकते हैं और अजवाइन के पानी को अलग कर सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों का अगर आप नियमित रूप से सेवन करते हैं तो उससे आपके पीरियड साइकिल भी रेगुलर होने के चांसेस बनते हैं। बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनको अंडे ना बनने की समस्या होती है, जिनके अच्छे अंडे की क्वालिटी होती ही नहीं है, क्योंकि अंडे की क्वालिटी जब तक अच्छी नहीं होगी तब तक भी आपका पीरियड खुल के नहीं आता है, क्योंकि अगर आपका अंडा ही रिलीज़ नहीं होगा, वो साइकिल आपकी प्रिपेयर ही नहीं हो रही है, तो आपको ओवल्यूशन में भी परेशानी हो रही है। यानी कि ओवल्यूशन का मतलब होता है कि ओवरऑल आपकी मेंस्ट्रुएशन जो साइकिल है वो भी डिस्टर्ब हो रही है। तो अपने अंडे की क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। उसके लिए मैंने एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक डाली हुई है, जिसको देखना और समझना आपको नहीं भूलना चाहिए, जिससे कि आप अपने गर्भधारण को सुनिश्चित कर सकते हैं और जल्दी से जल्दी आपकी प्रेगनेंसी हो सकती है। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.